नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को अड़तीस ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि September के मंथ के अंदर धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend देने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं थर्टी एट स्टॉक्स की आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा यहाँ पे किन किन चीज़ों की अनाउंसमेंट्स करी है एंड क्या क्या वैल्यूज रहने वाली है यहाँ पे अनाउंसमेंट्स की। साथ ही साथ मैं यहाँ पे हर एक स्टॉक का करंट प्राइस बताऊंगा आप लोगों को एंड साथ ही साथ मैं यहाँ पे एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स भी बताऊंगा। साथ ही साथ मैं बताऊंगा लास्ट बाय डेट क्या रहने वाली है, जिससे पहले कि अगर आपको बेनिफिट्स चाहिए तो आप BUY कर सकें। चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं थर्टी एट स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता है आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूँ कौन से हैं अड़तीस स्टॉक्स जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है September के मंथ में। दोस्तों बात करें यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की, तो कंपनी का नाम है एक्सेल इंडस्ट्रीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली one thousand two hundred and eighty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया है। dividend की जो वैल्यू रहने वाली है वो यहाँ पे twenty two point five rupees per stock के हिसाब से रहने वाली है एंड जो एग्जिट होने वाली है इस dividend को देने की वो होने वाली है फिफ्टींथ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे फोर्टीन ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पॉन्डी ऑक्साइड्स एंड केमिकल्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली seven hundred and thirty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया। stock bonus का जो रेशियो रहने वाला है वो वन एस टू वन का रहने वाला है। वन एस टू वन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ bonus मिलेगा, मतलब टोटल आपके पास जितने भी स्टॉक्स हैं वो सारे डबल हो जाएंगे। bonus देने की जो एग्जिट रहने वाली है वो थर्टीन ऑफ September की रहने वाली है एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेल्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है अल्फागो इंडिया। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली two hundred and ninety nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया। dividend की जो वैल्यू रहने वाली है वो एट रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से रहने वाली है एंड जो एक्स डेट होने वाली है वो होने वाली है फिफ्टींथ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे फोर्टीन ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बंसवारा सिंटेक्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली two hundred and sixty four rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया टेन एस टू फाइव के रेशियो में। टेन एस टू फाइव के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपके पांच स्टॉक्स दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। जो एक्स डेट होने वाली है stock split को देने की वो होने वाली है एट्थ ऑफ September की एंड जो लास्ट बाय डेट होने वाली है वो होने वाली है सेवन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है तमिलनाडु न्यूज़ प्रिंट। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली two hundred and thirty nine rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया है फोर रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड जो एक्स डेट होने वाली है dividend देने की वो होने वाली है थर्टीन ऑफ September की। लास्ट बाय डेट यहाँ पे होने वाली है ट्वेल्थ ऑफ September की। तो अगर आपको यहाँ पे dividend पर्पज से स्टॉक को परचेज करना है तो लास्ट बाय डेट यानी कि ट्वेल्थ ऑफ September से पहले परचेज कर लीजिएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पॉन्डी ऑक्साइड्स एंड केमिकल्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली seven hundred and thirty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे dividend अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है थर्टीन ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेल्थ ऑफ September की।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है केयर रेटिंग्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली five hundred and one rupee के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया टेन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट डिसाइड करी गई है थर्टीन ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट यहाँ पे डिसाइड करी गई है ट्वेल्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डैंगी डम्स लिमिटेड। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently four hundred and twenty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीज़ें साथ में अनाउंस करी हैं। stock bonus का जो रेशियो रहने वाला है वो वन इस टू टू का रहने वाला है। वन इस टू टू के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स है तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ BONUS मिलेगा, मतलब टोटल आपके दो स्टॉक्स यहाँ पे तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको stock split दिया जाएगा टेन इस टू वन के रेशियो से। टेन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका हर एक स्टॉक टेन टेन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। जो यहाँ पे एक्स डेट रहने वाली है stock bonus और stock split देने की वो होने वाली है सिक्स ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है फिफ्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है A G I green pack. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two hundred and eighty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड जो एक्स डेट होने वाली है DIVIDEND देने की वो होने वाली है थर्टीन ऑफ September की। लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है G N A axis. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently six hundred and fifty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है नाइन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एम्पायर इंडस्ट्रीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently seven hundred and fourteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस DIVIDEND को देने की जो एक्स डेट रहने वाली है वो ट्वेल्थ ऑफ September की रहने वाली है। लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे नाइन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है थेमिस मेडिकेयर। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently eight hundred and twenty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। इस कंपनी ने भी यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया। DIVIDEND की जो वैल्यू रहने वाली है वो फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से रहने वाली है। एक्स डेट होने वाली है एट्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सेवन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है यहाँ पे गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है एट्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सेवन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है डेकन सीमेंट्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently five hundred and thirty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है एट्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सेवन्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है निरलॉन लिमिटेड। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently three hundred and seventy one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया है इलेवन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट को डिसाइड करा गया है सेवन्थ ऑफ September को एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सिक्स ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बैंको प्रोडक्ट्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two hundred and twenty four rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया है ट्वेंटी रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है सिक्स ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है फिफ्थ ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है रितेश प्रॉपर्टीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently three hundred and twenty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी यहाँ पे stock split देने जा रही है। stock split का जो रेशियो रहने वाला है टेन इस टू वन का रहने वाला है। टेन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। इस stock split की जो एक्स डेट रहने वाली है वो फर्स्ट ऑफ September की रहने वाली है एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है थर्टीएथ अगस्त की।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ट्रांसपेक इंडस्ट्रीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand nine hundred and seventy eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया twenty two point five rupees पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है फिफ्थ ऑफ September की एंड लास्ट डेट होने वाली है बाय करने की से सेकेंड ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है नेशनल पेरोक्साइड। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand five hundred and sixteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट होने वाली है यहाँ पे फिफ्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सेकंड ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है गियरवेयर टेक्निकल फाइबर्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently three thousand sixty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया सेवन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है फिफ्थ ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है सेकंड ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एस्कॉर्प एसेट मैनेजमेंट। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently twenty nine point five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस किया। stock bonus का जो रेशियो रहने वाला है टू इस टू थ्री का रहने वाला है। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के तीन स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ BONUS मिलेंगे, मतलब टोटल आपके तीन स्टॉक्स पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एक्स डेट होने वाली है इस BONUS को देने की फर्स्ट ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है थर्टीएथ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है टीवीएस श्री चक्रा। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two thousand one hundred and nineteen rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया sixteen point three zero rupees का एंड एक्स डेट होने वाली है यहाँ पे सेकंड ऑफ September की, लास्ट बाय डेट होने वाली है फर्स्ट ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ए आई ए इंजीनियरिंग। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two thousand five hundred and six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी का जो यहाँ पे announcement हुआ है वो DIVIDEND को लेके हुआ है नाइन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट होने वाली है सेकंड ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है फर्स्ट ऑफ September की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सविता ऑयल टेक्नोलॉजीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand four hundred and ninety three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया टेन इस टू टू के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स टेन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एक्स डेट होने वाली है stock split को देने की फर्स्ट ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है थर्टीएथ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पिलानी इन्वेस्टमेंट। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand seven hundred and thirty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फिफ्टीन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है फर्स्ट ऑफ September की and last by date thirtieth August की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है लक्ष्मी मिल्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently four thousand five hundred and five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है फर्स्ट ऑफ September की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे थर्टीएथ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बनारी अमन। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two thousand seven hundred and sixty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया टेन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट डिसाइड करी गई है फर्स्ट ऑफ September की and last by date thirtieth August की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है अल्फा विजन ओवरसीज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two hundred and sixty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे अनाउंस किया है stock split ten is to one के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेदांत फैशंस। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand one hundred and eighty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट होने वाली है इस DIVIDEND को देने की, वो होने वाली है थर्टीएथ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की।
अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बंगाल एंड आसाम। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two thousand and nine hundred rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे फिफ्टीन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से DIVIDEND अनाउंस किया है। DIVIDEND की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टी अगस्त की होने वाली है एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है बिनार्स होटल्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two thousand two hundred and thirty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया टेन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है यहाँ पे DIVIDEND देने की थर्टी अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है S N L bearings. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently two hundred and eighty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया six point five rupees पर स्टॉक के हिसाब से। एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है S I S limited. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently four hundred and fifty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे BUYBACK अनाउंस किया है। BUYBACK की जो यहाँ पे वैल्यू रहने वाली है वो five hundred and fifty rupees पर स्टॉक के हिसाब से रहने वाली है। मतलब company five hundred and fifty rupees देगी पर स्टॉक के BUYBACK करने की और एक्स डेट होने वाली है इस BUYBACK की ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है R S W M limited. Company का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently four hundred and thirty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से एंड एक्स डेट होने वाली है DIVIDEND की ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है आयन एक्सचेंज। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand seven hundred and sixty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया टेन रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से। DIVIDEND की जो एक्स डेट होने वाली है वो होने वाली है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की, लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है इंडिया ग्लाइकोल्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently eight hundred and thirty six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे DIVIDEND अनाउंस किया seven point five rupees पर स्टॉक के हिसाब से। DIVIDEND देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है रामा स्टील ट्यूब्स। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently five hundred and seventy two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया फाइव इस टू वन के रेशियो से। फाइव इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है अगर आपके उसमें इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त की। अगले एंड लास्ट स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है पीडीएस लिमिटेड। कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है currently one thousand seven hundred and seven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस किया टेन इस टू टू रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो वो दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एक्स डेट होने वाली है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अगस्त की एंड लास्ट बाय डेट होने वाली है यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर यही थर्टी एट स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, because FinoMedia के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.